Hello my dear students, once again welcome to your own YouTube channel Learn English with Pradeep. I am Pradip Kushwaha. Student, आज की क्लास में हम UP board high school poetry third lesson the village song, जिसकी पोएटेस Sarojini Naidu जी हैं, इन्होंने the village song लिखा है, जिसका हिंदी अर्थ होता है ग्राम्य गीत, गांव का गीत। इसमें उन्होंने बताया है कि एक माँ अपनी दुलारी बेटी से सांसारिक सुखों का उपभोग करने के लिए कहती है। वो कहती है कि आप दुल्हन के लिबास में हो, आपकी शादी होनी है और आप इस प्रकार से शादी करने से इनकार क्यों कर रही हो। वो लड़की, गांव की लड़की, जंगल की सुंदरता या प्रकृति की सुंदरता से बहुत आकर्षित है और, और वो कहती है कि माँ मुझे अप्सराएं बुला रही हैं, मुझे परियां बुला रही हैं और मैं उस जंगल में, ऐसा जंगल जहाँ की सुंदरता कभी समाप्त नहीं होने वाली होती है, जहाँ से अविरल, जहाँ से ना समाप्त होने वाली धाराओं कलकल करती हुई आवाज़ें शहनाइयों की तरह बज रही हैं। हे माँ, मैं वहाँ जाना चाहती हूँ। यहाँ जो मेरे शादी के लिए गीत बजाए जा रहे हैं, पालकी गीत बजाए जा रहे हैं, चंदन की खुशबू महकाई जा रही है, ये तो क्षणिक है। असली आनंद तो प्रकृति के साथ रहना है। आइए पढ़ते हैं, समझते हैं। ये इसका Central idea है। आज आप लोग जानेंगे Central idea इसमें है। एक बार मैं इसको रीड कर देता हूँ। Central idea बच्चों इस बार फोर मार्क्स का आना है, सॉरी थ्री मार्क्स का आना है, इसलिए Central idea को भी पढ़ना ज़रूरी है। हालांकि ऑप्शन रहता है, आप Central idea के स्थान पर फोर लाइन की पोएम याद कर सकते हैं। दोनों विकल्प आपके सामने हैं। तो आज हम लोग Central idea जान रहे हैं the village song का। एक बार मैं रीड करता हूँ, फिर आप लोगों को समझाऊंगा इसको हिंदी में। The mother's darling child sees no charm in the materialistic world. The mother wants to stop her daughter to depart from unknown place. She wants to see her daughter to prepare as a charming bride. But she refuses all these attractions. She is ready to travel toward the enchanting lands. The fairies folk are waiting for her to join them. Students, this means that कविता का मुख्य हिंदी अर्थ ये होगा कि माँ की दुलारी बेटी जो भौतिक संसार में कोई आकर्षण महसूस नहीं कर पा रही है, वो अपनी वो अपनी बेटी को अनजाने स्थानों पर जाने से रोकना चाह रही है। उसकी इच्छा है कि मेरी बेटी सुंदर दुल्हन के लिबास में सज जाए, लेकिन बेटी को इन सब में अब कोई आकर्षण नहीं दिखाई देता है। वो तो मंत्र मंत्रमुग्ध कर देने वाले टापुओं की ओर गमन करने की तैयारी कर चुकी है। अप्सराएं उसका इंतज़ार कर रही हैं और अपने हाथ अपने साथ ले जाने के लिए उत्सुक हैं। तो स्टूडेंट्स, ये था इस लेसन की पोएम का Central idea, जिसको आप लोगों ने हिंदी में समझा और इंग्लिश में भी जाना। मैं एक बार फिर से इसको रीड कर देता हूँ, ध्यान से समझना है। The mother's darling child sees no charm in the materialistic world. The mother wants to stop her daughter to depart for a known place. She wants to see her daughter She wants to see her daughter to prepare as a charming bride. But she refuses all these attractions. She is ready to travel toward enchanting land. The fairy folk are waiting for her to join them. इसको हिंदी में समझ लेते हैं once again. The mother's darling child sees no charm in the materialistic world. माँ की दुलारी बेटी भौतिक संसार में किसी भी प्रकार का आकर्षण महसूस नहीं करती है। The mother wants to stop her daughter to depart for unknown place. माँ अपनी बेटी को अनजाने स्थानों पर ले जाने से रोकना चाहती है। She wants to see her daughter to prepare as a charming bride. उसकी इच्छा है कि मेरी बेटी सुंदर दुल्हन का लिबास धारण करे, सुंदर दुल्हन के कपड़ों में सजे। But she refuses all these attractions. लेकिन वह हर प्रकार के इस आकर्षण से इनकार कर देती है। She is ready to travel toward enchanting world या लैंड। वह आकर्षक टापुओं की तरफ, आकर्षक लैंड की तरफ आकर्षित हो रही है। The fairies folk are waiting for her to join them. और परियों का झुंड उसका इंतज़ार कर रहा है अपने साथ ले जाने के लिए। इसको ध्यान से पढ़िए, समझिए। Thanks for watching the video. जय हिंद।